ओम कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, स्वागत है आपका आचार्य वाणी में। मैं आचार्य डॉक्टर विक्रमादित्य आपके साथ हूं। पच्चीस तारीख को शाम को उन्नीस बज के करीब करीब सात बज के अट्ठाईस मिनट पर चंद्रमा वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। यह समय थोड़ा सा आपके लिए भारी हो जाएगा। ऐसे में अपने मूड को थोड़ा ठीक रखने का आपको प्रयास करना चाहिए। चंद्रमा अननेसेसरी खर्चे बढ़ा सकते हैं। चंद्रमा अननेसेसरी के जो ऐसे में एग्रीमेंट इत्यादि जो कर रहे हो ना, उनको बड़ी सावधानी के साथ करना चाहिए। किसी यात्रा पे जा रहे हैं तो उसमें थोड़ी सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि आपकी राशि के अनुसार से जिस प्रकार का योग बन रहा है थोड़ा सा ध्यान रखते हुए काम करें। एक काम करें, थोड़ा अन्नदान करते हैं। ऐसे में अन्नदान करने से बड़ा अच्छा योग बन सकता है, आपके कष्टों को दूर करने में सहायता प्राप्त होगी। उस दिन एक और सुंदर तिथि पड़ रही है, चतुर्थी है, और खासतौर पे कुष्मांडा जी का पूजन किया जाता है नवरात्रों में। विशेष तौर पे पेठे का भोग मां भगवती के निमित्त मंदिर में जाके सफेद पेठे का भगवती को भोग लगाने का प्रयास करें। देखिए ये बहुत अच्छा उपयोग होगा और कष्टों को दूर करने वाला रहेगा। आपके आने वाले दो दिनों में जो चंद्रमा थोड़ा वीक है, कष्ट देने के योग बना रहा है, तो उससे आपको दूर का कष्ट दूर करने के योग बन सकते हैं। तो इसके अनुसार से आप काम करने का प्रयास कीजिएगा। और उसके बाद जब अट्ठाईस तारीख को चंद्रमा मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे, मंगल के साथ बड़ा सुंदर योग बनाने वाले हैं और आपके राजनीतिक कुछ वर्चस्व को प्राप्ति करेगा, कुछ बड़े लोगों से संपर्क बनाएगा। धर्मस्थान में चंद्रमा आ जाएंगे, वो आपको बड़ा अच्छा काम करने के योग बना सकते हैं। बहुत बढ़िया से आप काम का लाभ लेते दिखाई दे रहे हैं और ऐसे में विशेष तौर पर आपको आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए। माँ काली का ध्यान करते हुए भगवती के मंदिर में जाकर उन्हें विशेष तौर पर फूलों की माला अर्पित करें, माँ पद्मावती का ध्यान करें, महालक्ष्मी का पूजन करें। कहा जाता है कि धर्मात्मा बनकर आप बहुत बढ़िया कार्य कर सकते हैं, लाभ के योग बना सकते हैं। चंद्रमा बड़े शुभ स्थिति में रहेंगे आपके। जो अट्ठाईस तारीख को परिवर्तन होगा, मिथुन राशि में जाएंगे। सुबह चार बज के अट्ठाईस मिनट पर ये योग बनेगा और पूरा दिन उनतीस तारीख और तीस तारीख तक चंद्रमा वहीं रहने वाले हैं। और तीस तारीख को तो नवरात्र का अंतिम दिवस है और चंद्रमा आपके कर्क राशि में प्रवेश कर जाएंगे। कर्क राशि में चंद्रमा दशम भाव में रखते हैं। आपके लाभ को कोई चिंता नहीं करने की जरूरत, आपको अपने वर्चस्व के साथ आगे बढ़ने की जरूरत है। ऐसे में ये दिन तिथियां दो तीन दिन का ध्यान रखना जरूरत है। ओवरऑल अच्छा रहेगा। नवरात्र है का अंतिम दिवस है, महानवमी है और साथ साथ रामनवमी भी है। तो उस दिन विशेष तौर पे भगवान राम का ओम नमो भगवते राम देवा रामाय नमः इस मंत्र का जप करते हुए उनका पूजन करें। ओम नीलाम भुजस्याम मलको मलांगम, इस प्रकार से भगवान का विशेष तौर पर ध्यान करते हुए उनको भगवान का जन्मोत्सव मनाया जाता है। उस दिन नवरात्र का सुंदर अंतिम यज्ञ रहेगा।
तो हमारे आश्रम पर भी जैसा हमने आपको कहा कि सहस्त्र चंडी महायज्ञ का सुंदर आयोजन है, तो आप उसमें भी आकर आप स्वयं भाग ले सकते हैं। और माँ भगवती दुर्गा के सानिध्य में, हमने तो ऐसा देखा है कि माँ भगवती दुर्गा के सानिध्य में जो लोग आके यज्ञ इत्यादि भाग लेते हैं उनके समस्त कष्ट दूर होने के अद्भुत योग बन जाते हैं। तो आप भी इस सुंदर कार्य में सम्मिलित होकर भगवान की कृपा प्राप्त करने के योग बनाएं। देखिए, एक बात का ध्यान रखिएगा, नवरात्र बड़े सुंदर अवसर पर आ रहे हैं इस बार। इस बार नवरात्र बेहद खास है, क्योंकि नवरात्र के अगले दिवस यानी इकतीस तारीख को जो बृहस्पति है वो अस्त होने जा रहे हैं। बृहस्पति अस्त हो जाएंगे तो तीस दिन तक परेशान करने के योग बना सकते हैं। वैसे ही आपकी सफलता में जो थोड़ी बाधा उत्पन्न करने के योग बनाने वाले हैं। तो ऐसे में विशेष तौर पर हमने एक अलग से वीडियो बनाया है, उसको सुन लीजिएगा। तो कोशिश ये करें नवरात्रों को, ये बड़े सिद्ध मुहूर्त हैं, इसका उपयोग आप करने का प्रयास कीजिए, क्योंकि बृहस्पति जब अस्त होंगे, बृहस्पति मीन राशि में चल रहे हैं, बारह वर्ष बाद इस राशि में आएंगे, अंतिम फल देने के समय पर बृहस्पति अस्त हो गए सूर्य के कारण से। तो उस बात को समझ लीजिएगा। तो वो बृहस्पति करीब करीब दोपहर को तीन बजे के आसपास इकतीस तारीख को अस्त होंगे। तो उससे पहले पहले नवरात्र हैं, उनमें आप शुभ उपयोग करने का प्रयास करें। माँ भगवती का ध्यान करते हुए इस नवरात्र का शुभ लाभ लेने का प्रयास करें, कन्या पूजन करें, उससे कल्याण के योग बनेंगे। तो ग्रहों का योगायोग क्या कुछ आपके जीवन में करने वाला है ये हमने आपको बताया, और इसके अनुसार से आप कार्य करेंगे तो लाभ प्राप्त होगा। यदि कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो नंबर्स आपके सामने स्क्रीन पर चल रहे हैं, व्हाट्सएप के माध्यम से आप हमें मैसेज भेज सकते हैं, हम अवश्य आपको आपकी समस्या का निदान देंगे। धन्यवाद।